नमस्कार साथियों, आप सभी लोग जानते हैं कि पंद्रह अगस्त को हम लोग स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं, यानी कि आज़ादी दिवस मनाते हैं। और उसके एक दिन पहले यानी कि चौदह अगस्त को पाकिस्तान में स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। और चौदह अगस्त को हमारे देश में विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में मनाया जाता है, या आप कह दीजिए कि काले दिन के रूप में चौदह अगस्त यानी कि आज के दिन को देखा जाता है। और आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस का साल हमारे देश के लिए कुछ काला ही एक तरह से अध्याय समझिए उसे आप। और आप सभी जानते हैं कि जो पाकिस्तान आप अभी देखते हैं ना और जो बांग्लादेश देखते हैं ना, ये पहले भारत का हिस्सा हुआ करता था। और उन्नीस सौ सैंतालीस में हमें आज़ादी मिलती है, और लेकिन आज़ादी मिलती है एक तरफ और दूसरी तरफ आप देखते हैं कि बंटवारे का दर्द भी मिलता है। तो आज हम लोग विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के बारे में एक विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। और आपको मालूम होना चाहिए कि अगर आप सोचिए कि पाकिस्तान और बांग्लादेश हमारा हिस्सा होता आज अगर, तो आप देखिए कि आसानी से हम लोग यहाँ कनेक्टिविटी आपके पूर्वी भारत में रख पाते और हमारी सीमा विवाद होती ही ना। और वहीं अगर हमारा पाकिस्तान से अगर हमारा हिस्सा होता तो आप देखिए अफगानिस्तान हो या इस क्षेत्र में आप देखिए आसानी से हम लोग पहुंच बना सकते थे। और अभी आप देखते हैं कि हम लोग अरब सागर होते हुए, ईरान होते हुए अफगानिस्तान में अपनी कनेक्टिविटी रखते हैं। तो ये बड़ी कहानी है इसकी लंबी। और आप देखिए कि इसमें कई लोग, आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो महात्मा गांधी को जिम्मेदार मानते हैं इस बंटवारे के लिए। कई लोग आप देखते हैं कि पंडित जवाहरलाल नेहरू को भी जिम्मेदार मानते हैं। और कई लोग आप देखिए कि जो जिन्ना, इन्हें जिम्मेदार माना जाता है। लेकिन ये हकीकत बात है देखिए कि अगर बंटवारे की हम लोग बात करें तो काफ़ी हद तक मोहम्मद अली जिन्ना को जिम्मेदार ठहराया जाता है। आप सोचिए कि उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हम लोग आज़ाद हो रहे थे और उस समय अगर भारत एक रहता पाकिस्तान को मिलाकर, तो आप सभी जानते हैं कि एक ही प्रधानमंत्री होता। और आप देखिए कि जिन्ना की एक खुद की आप देखिए इच्छा थी कि हम अपने देश में एक तरह से बड़ा ऊंचा पद पाएं। और कहते हैं कि प्रधानमंत्री के रूप में पंडित जवाहरलाल नेहरू हों, फिर चाहे आप देखिए कि आपके महात्मा गांधी हो, ये मान भी गए थे कि मोहम्मद अली जिन्ना को प्रधानमंत्री बना दिया जाए, लेकिन देश के बंटवारा होने से रोका जाए। लेकिन आप सभी जानते हैं कि इतना दंगे फसाद हुए, लाखों लोग मारे गए उन दंगों में, और आप देखेंगे कि करोड़ों लोग उससे प्रभावित हुए। और मुझे लगता है कि उस समय कोई और भी होता तो आप देखिए कि यही विकल्प चुनता। एक परिवार का उदाहरण आप लोग ले सकते हैं। आप सभी जानते हैं कि एक परिवार में मान लीजिए दो से तीन भाई रह रहे हैं और आप देखिए कि उस परिवार में अगर अंतरकलह मची हुई है, लड़ाई मची हुई है, तो मुझे लगता है कि एक बाप के सामने यही ऑप्शन बचता है कि वो बेटों को अलग कर दे। और आप देखते हैं कि यही मुझे लगता है कि उस समय पंडित जवाहरलाल नेहरू हों या आपकी महात्मा गांधी साहब हों, इन्होंने यही रास्ता अपनाया। और इसके आप देख सकते हैं मोहम्मद अली जिन्ना को भी देख रहे हैं। पाकिस्तान जहां आज का दिन स्वतंत्रता दिवस के रूप में सेलिब्रेट करता है यानी कि मनाता है, वहीं भारत इस दिन को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में मनाता है। चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस का दिन भुलाया नहीं जा सकता है और यह उस दिन था जब दो सौ साल की ब्रिटिश गुलामी के बाद भारत आज़ाद हो रहा था। तो वहीं इस देश के दो टुकड़े भी होने जा रहे थे। एक तरफ हमें खुशी थी और एक तरफ आप देखिए हम दुखी भी थे। भारत और पाकिस्तान के अलग अलग होने की कहानी बहुत ही दर्दनाक रही है। और आप देखिए कि जब हमारा हिस्सा था तो आप सोचिए कि हिंदू, और आप देखिए कि बहुत सारे लोग इस तरफ भी रहते थे, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में भी रहते थे। और आप देखिए जब पाकिस्तान का बंटवारा हो जाता है और पाकिस्तान का आप देखिए एक तरह से धर्म के आधार पर बंटवारा होता है, तो बहुत सारे हिंदुओं को आप देखिए और भी जैन बौद्ध हों, आप देखिए इन लोगों को यहाँ आना पड़ा, भारत में आना पड़ा। तो अपनी ज़मीन छोड़कर भारत में आना कितना मुश्किल रहा होगा। और आप सोचिए बहुत सारे लोगों को भारत से पाकिस्तान भी जाना पड़ा। और आप देखते हैं, कहते हैं कि वहाँ जो अल्पसंख्यक बच गए थे, हिंदू बच गए थे, उनका आप देखिए या तो धर्म परिवर्तन बाद में करवा दिया गया या उन्हें मार दिया गया। और आप सभी जानते हैं कि पाकिस्तान में अल्पसंख्यकों की क्या स्थिति है, ये दुनिया जानती है। और भारत में आप देखिए हर लोग, हर धर्म के लोग रह सकते हैं, हर जाति के लोग, समुदाय के लोग रह सकते हैं। यहाँ आपको बुद्ध भी देखने को मिलेंगे, जैन, ईसाई, मुस्लिम, हिंदू। और आप देखते हैं कि शांति से वो रहते भी हैं। और हमारा संविधान आप देखिए उन्हें अपनी धर्म मानने की स्वतंत्रता भी देता है, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं करता है। फिर आप देखेंगे कि कई घर टूटे, कई लोग टूटे और आप देखिए कई अपनी भीड़ में गुम हो गए, तो कई उस त्रासदी में जिंदगी भर के लिए खो गए। और पाकिस्तान की एक अलग देश के रूप में उभरने की दास्तां दिल दहलाने वाली है। और पाकिस्तान के लिए चौदह अगस्त का दिन आज़ादी का इतिहास बन गया, और जबकि भारत के लिए यह दिन किसी विभीषिका से कम नहीं रहा। और पंद्रह अगस्त दो हज़ार इक्कीस को हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब ने ऐतिहासिक फैसला लेते हुए चौदह अगस्त को प्रतिवर्ष विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में मनाए जाने का फैसला लिया था। तो आप लोग याद रखिए कि पहली बार दो हज़ार इक्कीस से शुरू किया गया है।
और भारत स्वतंत्रता अधिनियम के बारे में आप लोग जान लीजिए। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस ब्रिटिश संसद द्वारा पारित और अधिनियमित कानून था और जिससे आधिकारिक आधिकारिक तौर पर भारत की स्वतंत्रता घोषित की गई थी। यूनाइटेड किंगडम की संसद ने यह अधिनियम पारित किया था और जिसने ब्रिटिश भारत को दो अलग और स्वतंत्र देशों में विभाजित किया, भारत और पाकिस्तान। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम के कानून को प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली एटली द्वारा डिजाइन किया गया था, क्योंकि भारतीय राजनीतिक दल ब्रिटिश सरकार से स्वतंत्र भारत सरकार और भारत के विभाजन के लिए सत्ता के हस्तांतरण पर सहमत थे। और इस अधिनियम के आप देखो अठारह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को शाही स्वीकृति मिल गई थी और लॉर्ड माउंटबेटन के साथ समझौता किया गया और जिसे तीन जून की योजना या फिर आप लोग माउंटबेटन योजना के रूप में जानते हैं। भारत और पाकिस्तान दो नवगठित देश उन्नीस सौ सैंतालीस में पंद्रह अगस्त को अस्तित्व में आ गए और पाकिस्तान अपना स्वतंत्रता दिवस चौदह अगस्त को मनाता है, जबकि भारत हमारा पंद्रह अगस्त को हम लोग मनाते हैं। पंद्रह अगस्त को हम लोग आज़ाद हुए थे और उसे हम लोग स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। विभाजन के दौरान हुई हिंसा में आप देखिए करीब दस लाख लोग मारे गए। एक आप समझ सकते हैं कि दस लाख जनसंख्या कितनी होती है। और कहते हैं कि करीब एक दशमलव पैंतालीस करोड़ शरणार्थियों ने अपना घर बार छोड़कर बहु बहुमत संप्रदाय वाले देश में शरण ली। और धर्म के आधार पर हुए इस बंटवारे का दंश आज भी दोनों देश झेल रहे हैं। अभी अभी आप देखिए कि बहुत सारे जो हमारे देश के हैं नागरिक हैं, उनके आप देखिए रिश्तेदार नाते पनाते पाकिस्तान में रहते हैं, बांग्लादेश में रहते हैं और वहाँ के कई रिश्तेदार आप देखिए वहाँ के लोगों के हमारे भारत में भी रहते हैं। भारत पाक पाक विभाजन ने भारतीय उपमहाद्वीप के दो टुकड़े कर दिए और दोनों तरफ पाकिस्तान यानी कि पूर्वी और पश्चिमी पाकिस्तान और बीच में भारत। इस बंटवारे से बंगाल भी प्रभावित हुआ, यानी कि इसकी बात हो रही है देखिए इस भाग की और बांग्लादेश की। पहले बांग्लादेश आप देखिए पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था और इसके बाद देखेंगे पश्चिम बंगाल वाला वाला हिस्सा भारत का रह गया और बाकी पूर्वी पाकिस्तान का। और पूर्वी पाकिस्तान को भारत ने उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश के रूप में स्वतंत्र राष्ट्र बनाया था। भारत और पाकिस्तान के बीच जो उन्नीस सौ इकहत्तर का युद्ध हुआ था ना बांग्लादेश की आज़ादी को लेकर, उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी, तो उसी समय ये आज़ाद हुआ था। दिलों और भावनाओं का भी बंटवारा होता है, इस भी उन्नीस सौ सैंतालीस ही की बात हो रही है। देश का बंटवारा हुआ लेकिन शांतिपूर्ण तरीके से नहीं। एक इस ऐतिहासिक तरीके तारीख ने कई खूनी मंजर देखे। भारत का विभाजन खूनी घटनाक्रम का एक दस्तावेज बन गया और जिसे हमेशा उलटना पलटना पड़ता है। दोनों देश के देशों के बीच बंटवारे की लकीर खींचते ही रातों रात अपने ही देशों देश में लाखों लोग बेगाने और बेघर हो गए। धर्म मजहब के आधार पर ना चाहते हुए भी लाखों लोग इस पार से उस पार जाने को मजबूर हो गए।
और इस अदला बदली में दंगे भड़के, कत्लाम हुए, जो लोग बच गए उनमें लाखों लोगों की ज़िंदगी बर्बाद भी हो गई। और भारत पाकिस्तान विभाजन की यह घटना सदी की सबसे बड़ी त्रासदी में बदल गई। यह केवल किसी देश की भौगोलिक सीमा का बंटवारा नहीं, बल्कि लोगों के दिलों और भावनाओं का भी था। और बंटवारे का यह दर्द गाहे बगाहे हरा होता रहता है। और विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस इसी को याद करने का दिन है। और आप सोचिए कि अगर पाकिस्तान अलग ना होता तो ये जम्मू कश्मीर वाली समस्या ना होती। आप समझ रहे हैं? आप देखते हैं कि इस हिस्से पर आपको मालूम होगा कि पाकिस्तान कब्जा किए हुए है, और आप देखिए हमारा हिस्सा लेकिन पाकिस्तान कब्जा किए हुए है। कभी आप देखते हैं कि गुजरात पर दावा करने लगता है, कभी पंजाब में दावा करने लगता है। और आए दिन आप देखते हैं कि इस तरह की आतंकी अशांति फैलाने की कोशिश भी पाकिस्तान करता रहता है। तो उस समय जो बंटवारा हुआ उसका दंश हम लोग अभी भी झेल रहे हैं और कब तक झेलते रहेंगे ये कहना बड़ा मुश्किल है। और आप देखिए पाकिस्तान से हमारा गुजरात हो, राजस्थान हो, पंजाब हो, जम्मू कश्मीर हो, लद्दाख हो, इन सब की सीमा लगती है। वहीं अगर आप बांग्लादेश से बात करें तो पश्चिम बंगाल हो गया, आपका असम हो गया, मेघालय हो गया, त्रिपुरा हो गया, मिजोरम से सीमा लगती है। और आपको तीन डेटें जरूर याद रखना है, एक तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, एक आपका छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, एक आपका छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। आप सभी जानते हैं कि पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमें आज़ादी मिली, तो हम लोग इसे स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं पंद्रह अगस्त को। वहीं छब्बीस नवंबर को हम लोग संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि संविधान कुछ प्रावधानों के साथ छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को लागू हो चुका था। और आप देखिए छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि आपको मालूम होगा कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को आपका संविधान भी पूरी तरह से लागू हो चुका था और इस दिन आपने देखा होगा विभिन्न संस्थाओं का जन्म भी हो चुका था और एक गणतंत्र के रूप में हम लोग बन चुके थे, इसलिए गणतंत्र दिवस के रूप में हम लोग छब्बीस जनवरी को मनाते हैं। क्या कह सकते हैं, लेकिन एक बात हमेशा याद रखिए, किसी एक को जिम्मेदार ठहराना बड़ा मुश्किल है कह पाना। और आप देखिए कि ये राजनीति के अभी भी होती रहती है इस पर कि महात्मा गांधी जिम्मेदार हैं, कोई कहता है पंडित जवाहरलाल नेहरू जिम्मेदार हैं। कई लोग आप देखते हैं कि जिन्होंने इतिहास नहीं पढ़ा है वो महात्मा गांधी को आप देखिए कि एक तरह से जिम्मेदार ठहरा देते हैं और कह देते हैं कि देश की आज़ादी में उनका कोई योगदान नहीं है। लेकिन मेरा ऐसा मानना है देखिए कि हर व्यक्ति का अपनी जगह योगदान है। और आप देखिए चाहे भीमराव अंबेडकर साहब हों, पंडित जवाहरलाल नेहरू भी हों, महात्मा गांधी हों, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु हों, या फिर आप देखिए कि आपके वल्लभ भाई पटेल साहब हों, हर किसी का आप देखिए जितने भी हमारे स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं उनका अपनी जगह वो सही थे, ठीक है, और सबका अपनी जगह योगदान भी रहा है। किसी एक के योगदान को हम लोग कभी नहीं भुला सकते हैं। और मुझे लगता है जो इतिहास पढ़ता है वो इस तरह की भूल भी नहीं करता होगा, वो बराबर आप देखिए सभी की बात करता। देखिए विचारधारा जरूर अलग होगी महात्मा गांधी की, चाहे आप देखिए भीमराव अंबेडकर की हो, चाहे आप देखिए पंडित जवाहरलाल नेहरू की हो, लेकिन आज़ादी मकसद तो एक ही था, देश को आज़ाद कराना।
और आप देखिए कि पहला जब पंडित जवाहरलाल नेहरू का मंत्रिमंडल का गठन होता है तो भीमराव अंबेडकर को जगह दी जाती है और आप देखते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल को जगह दी जाती है। तो यही तो खूबसूरती थी उस समय की। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए और जानते रहिए इस तरह की घटनाओं के बारे में। और किसी घटना के बारे में बात करनी हो तो आप लोग ज़रूर बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे।